हमारा वातावरण कैसे स्वच्छ रहे, हवा कैसे साफ हो, पानी कैसे शुद्ध रहे, आकाश नीला कैसे दिखे, इसके लिए हमारे देश में बहुत सारे प्रयास किए जा रहे हैं। ऐसा ही एक प्रयास आज लखनऊ में हुआ है, जहां पर एक कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई जिसमें TERI के लोग यहां पर आए हुए हैं और एक कॉन्फ्रेंस यहां पर करके और लोगों को अवेयरनेस की कोशिश की गई कि किस तरह से जो है पर्यावरण को सुरक्षित रख सकते हैं अपने आने वाली पीढ़ियों के लिए। तो इस वक्त TERI की जो DG हैं, डायरेक्टर जनरल हैं डॉ विभा धवन, वो UP News के साथ हैं और आपका बहुत बहुत स्वागत है मैम UP News में। सबसे पहले हम ये जानना चाहते हैं कि ये जो कॉन्फ्रेंस यहाँ पर, ये जो कार्यशाला हो रही है, इसका ऑब्जेक्ट क्या है, इसका उद्देश्य क्या है?
देखिए, हम सब जानते तो हैं कि हमें साफ आसमान चाहिए, नीला आसमान चाहिए, लेकिन ये जो चेंज हो रहा है वो इतना धीरे धीरे हुआ कि हम एक तरह से याद ही नहीं कर पा रहे कि हम हमारा नीला आसमान कब था। कोविड टाइम पे हमने फिर से देखा, लेकिन ये चेंज ग्रेजुअल है तो लोगों को पता नहीं चल रहा है। लेकिन लोगों को ये भी पता चलना चाहिए कि ये सिर्फ आसमान का रंग नहीं है, इसमें बहुत सारी तरह की हवा में प्रदूषण है जो हमारी सेहत के लिए अच्छे नहीं है। अब आप देखिए, बच्चों में अस्थमा होना शुरू हो गया है। हम लोग आज बताया भी गया था कि जैसे आप परत देखते हैं पत्तियों पे, तो जो वो मिट्टी की परत है, काली परत है, उस पे तो हम देख पा रहे हैं, लेकिन हम अपने लंग्स के अंदर नहीं देख पा रहे हैं कि वहाँ पे भी क्या हो रहा है।
वो हमारे फेफड़ों में भी जा रहा है,
वो हमारे फेफड़ों में जा रहा है और हम हमारी हर चीज़ को इम्पेक्ट कर रहा है, चाहे वो हमारा दिमाग हो, चाहे वो हमारी का, काम करने की शक्ति हो। तो वो धीरे धीरे लेकिन वो नॉर्म बनता जा रहा है। आप डॉक्टर के पास जाके बोलेंगे मुझे सांस चढ़ता है, तो वो बोलेगा कोई बात नहीं, सबको चढ़ रहा है। तो वो नॉर्म नहीं बनना चाहिए, क्योंकि उससे हमारी अपनी उम्र कम हो रही है। और हमको ये भी देखना है कि हम अपने एक तरफ तो हम अपने बच्चों के लिए सब कुछ करना चाहते हैं, उनको अच्छा पढ़ाना चाहते हैं, उनके लिए पैसा जोड़ना चाहते हैं, लेकिन हम ये नहीं फिक्र कर रहे हैं कि उनके लिए हवा कहाँ से आएगी और अच्छी हवा कहाँ से आएगी।
स्वच्छ वातावरण कैसे।
तो इस वर्कशॉप का मेन उद्देश्य यही है कि हम सबसे पहले मीडिया को बताएं कि आप भी ऐसी खबरें छापिए। आप ये भी बताइए कि हमारे पास दूसरा विकल्प है। जैसे मैं आपको एक चीज़ और कहना चाहूँगी कि हम फरवरी के महीने से एयर कंडीशनर चलाना शुरू कर देते हैं और हम बहुत सारे लोग अंदर रजाई लेके या मोटी चादर लेके सोते हैं, लेकिन एयर कंडीशनर चलता है। क्या हमने कभी बाहर जाके देखा कि एयर कंडीशनर कितनी गर्म हवा फेंक रहा है? वो गर्म हवा सबके एयर कंडीशनर से मिलके बाहर का टेम्परेचर बढ़ाएगी और हमको एसी और तेज करना पड़ेगा। तो क्या कहीं पे हम अपनी कंफर्ट के लिए ये कह सकते हैं कि हम पंखे की हवा में तब तक रहेंगे जब तक हम रह सकते हैं?
उसी तरह से ठीक है, हमको ये भी देखना है कि इकोनॉमी को भी चलना है, तो इसलिए हमको कुछ चीज़ें खरीदनी हैं, लेकिन हमको वेस्टफुल भी नहीं होना है। क्योंकि देखिए ग-, खराब हवा कहाँ से निकली है? या मैं एक बार भी नहीं कह रही हूँ कि इंडस्ट्रियलाइज मत हो, इंडस्ट्रियलाइज होना है, इंडस्ट्री को बढ़ना है, भारत को डेवलप कंट्री बनना है, लेकिन हम उसको स्वच्छ तरह से कैसे जाएं। जैसे अगर आपको
इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से या जो और मशीनरीज हैं, जैसे आपका TERI है, तो TERI मेरे ख्याल से एक प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है आपका,
not for, not for profit, it is not for.
non profitable है। उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी स्थापना हुई और अब तब ये टा-, Tata group research and institute के नाम से जाना जाता था, अभी जो है रिसर्च एंड, तो TERI किस तरह से इसमें फंक्शन कर रहा है?
देखिए, जैसे मैंने, अ, हम, अ, हमारा जो है रिसर्च इंस्टीट्यूट, इसका काम है देखना कि कौन सी मुश्किलें हैं जो देश में आ रही हैं। हमको एक तरह से एक ये रिसर्च बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, तो हम उन चीज़ों पे खोज करते हैं। और हमारे पास TERI school of advance studies भी है, जिसमें हम और बच्चे भी लेते हैं और उनको सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड पढ़ाते हैं, ताकि देखिए ऐसा है कुछ हद तक ये हमारा माइंडसेट है। जब हम कहते हैं हमको लगता है कि ग्रीन मतलब महंगा, वो ऐसा नहीं है। आप पे बैक पीरियड होता है, आपने अपनी छत पे अगर, अ, सोलर पैनल्स लगवा लिए, ठीक है, शुरू में आपके तीन चार लाख रुपया खर्च होंगे, लेकिन अगले तीन साल चार साल में आपको वो मिल जाएगा पैसा वापस। उसके आगे आपको इलेक्ट्रिसिटी मुफ्त मिलेगी। वही चीज़ इंडस्ट्री के साथ है, शुरू में उनको थोड़ा ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा, लेकिन जहां उन्होंने कर लिया और क्लीन एनर्जी कर ली, तो उसके बाद में उनको फ़ायदा ही फ़ायदा है एनर्जी में भी। और कल को क्योंकि हम ग्रीन हाउस गैस एमिशन, हो सकता है ऐसे रेगुलेशंस भी आएंगे कि आप कितना एमिशन कर रहे हो तो आपको उसको साफ़ करने के लिए पैसे देने पड़ेंगे। तो अभी वॉलंटरी है, लेकिन अगर लोग नहीं मानेंगे।
तो इस दिशा में हमारे कंट्री में काम हो रहा है कि जो Green Gas Immerrsion हो रहा है उस पर किस तरह से कंट्रोल किया जाए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या प्राइवेट इंस्टीट्यूशन या लाइक, लाइक you, आप लोग इस तरह पे कुछ काम हो रहा है?
देखिए, हमारे देश में बहुत सारा काम हो रहा है और ये शुरू होता है प्रधानमंत्री जी की अनाउंसमेंट्स ग्लासगो में, जहां उन्होंने कहा दो हज़ार तीस तक हमारा पचास परसेंट जो एनर्जी है वो रिन्यूएबल होगी, दो हज़ार सत्तर तक हम नेट ज़ीरो होंगे कि हम जितनी कार्बन डाइऑक्साइड निकालेंगे उतनी हम फिक्स करेंगे। तो ये बहुत एम्बिशियस टारगेट है। उससे क्या हुआ कि अब सब लोग को पता है कि हमको, हमारे को सरकार से आज की डेट में सपोर्ट मिलेगी और अगर कल को हमको, अगर हम नहीं करेंगे तो हो सकता है पेनल्टी भी लगेगी, एक चीज़। दूस-, लेकिन जो चीज़ अभी हम मिस कर रहे हैं, जो बड़ी कंपनीज हैं वो तो ऑलरेडी आ गई हैं कि हमको नेट ज़ीरो की तरफ जाना है, हम ये सब कुछ स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्री तक कैसे लेके जाएंगे? क्योंकि देखिए उनके पास टेक्नोलॉजी भी लेके जानी है, उनके पास शुरू का पैसा भी नहीं है लगाने के लिए, और उनसे इतना सारी हमारी प्रोडक्शन जो है वो एस एम ई से होती है कि हम उनको बाहर नहीं रख सकते, तो उनको लेके आना है अंदर।
आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, आप लोग पर्यावरण पर रिसर्च कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। इस बार अगर भारत, उत्तर भारत की मैं बात कर रहा हूँ, उत्तर भारत का मौसम देखा जाए तो अप्रैल के महीने में ऐसी गर्मी पड़ी जैसे लगा कि जून की, मई जून की गर्मी पड़ रही है। उसके बाद ये गर्मी का टेन्योर भी जो है काफ़ी लंबा चला, जून पर बीस पच्चीस जून तक चला। फिर उसके बाद बारिश हुई तो बारिश शुरू में बारिश नहीं हुई एक महीने, फिर अब बारिश हो रही है तो इतनी बारिश हो रही है कि आप मतलब लोग त्राही त्राही कर रहे हैं। मध्य प्रदेश का एग्जाम्पल ले लीजिए या महाराष्ट्र का एग्जाम्पल ले लीजिए या राजस्थान का एग्जाम्पल ले लीजिए। अभी परसों बेंगलोर में जो है ज़बरदस्त बारिश हुई है। तो इस लोग इस पर क्या आप लोगों का रिसर्च है, क्या कहता है?
देखिए, ये बहुत साल पहले जो हम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं उसमें हम दो बात करते हैं। एक तो है कि पूरा धरती का तापमान बढ़ेगा और हम कहते हैं उसको सीमित रखिए 1.5 या 2 डिग्री सेंटीग्रेड मैक्सिमम तक। दूसरा, इस जो क्लाइमेट चेंज है उससे शुरू से प्रिडिक्टेड था कि एक्सट्रीम्स जो हैं, इवेंट्स, एक्सट्रीम इवेंट्स की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी और वही हो रहा है। क्योंकि जब हम कहते हैं कहीं पे टेम्परेचर ज़्यादा है, कहीं पे बारिश ज़्यादा है, कहीं पे क्लाउड बस्ट हो रहा है, तो ये सारा प्रिडिक्टेड था और वही बार बार सब लोग कह रहे हैं अब हमारे पास समय नहीं है, हमको आज ही एक्ट करना है। हर
तो सफ़र तो मैम आम आदमी कर रहा है, तो इसको कैसे, how to prevent from this situation?
देखिए, जब आप कहते हैं कि आम आदमी सफ़र कर रहा है, मैं बोलूँगी आम आदमी कंट्रीब्यूट भी कर रहा है। Let's start. आप देखिए, बहुत अच्छी योजना है कि सबके घर में गैस पहुंचाई गई, कितने लोग अफोर्ड कर पा रहे हैं? इसलिए वो लोग अभी भी खुली लकड़ी जलाते हुए कुकिंग कर रहे हैं, उससे भी निकलती है कार्बन डाइऑक्साइड। पेड़ काट के वो लोग भी ले जा रहे हैं। आप किसी भी हिल स्टेशन पे चले जाइए, आप देखिए किस तरह से कंस्ट्रक्शन हो रही है। वो छोटे से अपने पैसा कमाने की खातिर पेड़ काट रहे हैं, कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं जो वहाँ सस्टेन नहीं हो पाएगी। Those are ecologically fragile zones, तो वो लोग कर रहे हैं। उसके बाद आप हम और आप पे आते हैं, हम लोग क्या सस्टेनेबल वे से जी रहे हैं, हम लोग कितनी वेस्टेज कर रहे हैं। तो इसलिए जब हम कहते हैं तो आम सिटीज़न सफ़र भी कर रहा है और कंट्रीब्यूट भी कर रहा है। ऑल्दो जो और अभी जो ज़्यादा असर अभी क्लाइमेट चेंज का है वो डेवलप कंट्रीज़ करके है, तो इसलिए कहीं पे उनको भी आगे बढ़ना है, टेक्नोलॉजी देने में भी, फाइनेंसिंग करने में भी, ताकि हम लोग नई टेक्नोलॉजी अडॉप्ट कर सकें। और जो चीज़ एक तरह से कि भारत को अभी बहुत कुछ बनाना है तो हमें तोड़ के नहीं बनाना, हमें नया बनाना है। तो हमारे पास अपॉर्चुनिटी है कि हम उसको अच्छी टेक्नोलॉजी से बनाएंगे।
तो ये थी विभा धवन, डॉक्टर विभा धवन जी, TERI की DG, जिनका कहना है कि हमारे पास आ, वो है टेक्नोलॉजी है और हम इस समस्या पर जो अभी हम जूझ रहे हैं पर्यावरण की समस्या से, उस पर हम काबू पा सकते हैं। कैमरामैन अमन वर्मा के साथ अनूप श्रीवास्तव, UP News, Lucknow.